Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की। बात करेंगे हम क्लास ट्वेल्थ Geography भूगोल की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी क्लास ट्वेल्थ Geography भूगोल की Most Important Questions की सीरीज को। ये जो हमारी Most Important Questions की सीरीज है, इसमें हम chapter wise most important questions आपके साथ शेयर करते हैं। वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, यानी कि बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड जो कुछ भी इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ हम इस वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पर हम थ्री टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर मेनली फोकस करते हैं। फर्स्ट टाइप के वो क्वेश्चंस जो आपके चैप्टर के मेन कंसेप्ट या थीम से रिलेटेड होते हैं। आपकी कोई भी क्लास हो, चाहे वो टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, पोल साइंस हो या Geography हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में thirty percent most important topics होते हैं। और आपके बोर्ड एग्जाम में जो सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चंस होते हैं ना, वो इन्हीं thirty percent most important topics से रिलेटेड होते हैं। ओके, तो इन टॉपिक को हमने कवर किया इस सीरीज में। सेकेंड टाइप के वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हर बार आपको बोर्ड एग्जाम में दिखाई देंगे, उनको भी हमने इस सीरीज में कवर किया है। और थर्ड टाइप के वो क्वेश्चंस जिनको आप बोलते हो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस। अभी का जो ट्रेंड है बोर्ड एग्जाम्स का, उसमें वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस के ऊपर भी अच्छी खासी, अ, उनको वेटेज दी जाती है, अच्छा खासा फोकस किया जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को भी हमने यहाँ पे इंक्लूड किया। ओके, यानी कि ये कंप्लीट पैकेज रहेगा आपके लिए, फुल प्रूफ सीरीज रहेगी आपके लिए। इसके थ्रू आप एक अच्छे तरीके से रिवीजन कर सकते हो, आपको मोटे तौर पे एक आइडिया लगेगा कि हाँ ये टॉपिक्स हैं, ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जिनके ऊपर हमें मेनली फोकस करना है। ओके, तो आज हम इस सीरीज में, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके क्लास ट्वेल्थ Geography के सिक्स चैप्टर है आपकी ओल्ड एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग Secondary Activities, द्वितीय क्रियाएं, और जो न्यू एनसीईआरटी की बुक है उसके अकॉर्डिंग ये फिफ्थ चैप्टर है। तो इस चैप्टर के सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वन मार्कर क्वेश्चन को। After that we will discuss the two and three marker question, और एंड में हम बात करेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव मार्कर क्वेश्चन की। Let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस एपिसोड की, इस वीडियो की, और सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important one marker question को। तो इसमें देखिए फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा विनिर्माण शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है। देखिए शाब्दिक अर्थ बताना है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, क्लियर। तो जो विनिर्माण शब्द है उसका शाब्दिक अर्थ है हाथ से बनाना। क्या अर्थ है? हाथ से बनाना। हालांकि अब जो मॉडर्न टाइम की बात करें तो विनिर्माण का अर्थ होता है मशीन द्वारा बड़े पैमाने पर उत्पादन करना, तो उसको हम विनिर्माण बोलते हैं। लेकिन शाब्दिक अर्थ जो है पुराने समय के अनुसार देखें तो वो होता है हाथ से बनाना। क्लियर। सेकंड क्वेश्चन को देखिए, सेकंड क्वेश्चन दिया गया स्वच्छंद उद्योग, फुटलूज इंडस्ट्री किसे कहते हैं। देखिए फुटलूज इंग्लिश में देखिए फुट पाँव जिसका लूज हो, मतलब खुला हो, मतलब जो स्वच्छंद हो, जो आज़ाद हो, जो स्वतंत्र हो। तो ऐसे स्वतंत्र स्वच्छंद उद्योग कौन से होते हैं? तो स्वच्छंद उद्योग वे हल्के उद्योग है जो किसी स्थानीय विशिष्ट कच्चे माल पर निर्भर नहीं होते, यानी कि कच्चे माल के ऊपर डिपेंड नहीं करते और ये कहीं पर भी लगाए जा सकते हैं। यानी कि हल्के उद्योग है तो कच्चा माल इतना मायने नहीं रखता, दूर से भी आ सकता है, ठीक। तो कहीं पर भी ये सेटअप हो जाती हैं। ये मेन फोकस करते हैं मार्केट के ऊपर, जहाँ मार्केट होगी वहाँ पर ये उद्योग लगेंगे। तो स्वच्छंद उद्योग वे हल्के उद्योग होते हैं जो कच्चे माल पर निर्भर नहीं करते और कहीं पर भी लगाए जा सकते हैं, ठीक। जैसे कि मोबाइल इंडस्ट्री है, घड़ी उद्योग है, खिलौना उद्योग है, टॉयज़ इंडस्ट्री, कहीं पर भी सेटअप हो जाते हैं। भाई एक ट्रक में करोड़ों का कच्चा माल आ जाएगा, कितने ही मोबाइल सेट किए जा सकते हैं, कितनी घड़ियाँ बनाई जा सकती हैं। तो इनको कच्चे माल से मतलब नहीं है, कच्चा माल किसी और देश में होगा, इनको जहाँ मार्केट मिलेगी वहीं पे ये सेटअप हो सकता है। तो ऐसे उद्योगों को हम बोलते हैं स्वच्छंद उद्योग। Now let's move to the next question. Third जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन को देखिए, भार ह्रासमान पदार्थ किसे कहते हैं? इसको ह्यूसमान वर्ड भी यूज़ किया जाता है कई बार कि भार ह्रासमान पदार्थ किसे कहा जाता है। तो जब कच्चे माल की तुलना में तैयार माल की मात्रा कम हो या भार घटता हो तो ऐसे पदार्थ को भार ह्रासमान पदार्थ कहा जाता है। जैसे कि गन्ना, देखिए कच्चा माल है एक क्विंटल, ठीक, उसे जब माल तैयार किया तो वो निकला ट्वेंटी के जी। अब देखिए कच्चा माल इतना सारा, माल तैयार हुआ कम, तो ऐसे पदार्थ को हम बोलेंगे भार ह्रासमान पदार्थ। जैसे गन्ना हो गया तो गन्ने की तुलना में चीनी है कम तैयार होती है, तो गन्ना क्या है, भार ह्रासमान पदार्थ है। क्लियर। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन देखिए, एक और चीज़ बता दूं कि जैसे भार ह्रासमान पदार्थ होता ना, जिसके ऊपर जो इंडस्ट्री डिपेंड करेगी वो इंडस्ट्री कोशिश करेगी जहां कच्चा माल मिलता ना वहीं पर वो इंडस्ट्री लगेगी, क्योंकि उसमें परिवहन की कॉस्ट है, ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट है, वो काफ़ी ज़्यादा आती है। क्लियर। इसलिए आप देखोगे जो चीनी उद्योग है ज़्यादातर वहीं लगता है जहाँ पे गन्ना, जो गन्ने की खेती की जाती है, गन्ना जहाँ पर मिल जाता है। क्लियर। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, औद्योगिक समूहन क्या है? इंडस्ट्रियल एग्लोमरेशन इसको इंग्लिश में बोलते हैं। ये क्या होता है कि जब बहुत से संबंधित या अन्य उद्योग किसी एक स्थान में स्थापित हो जाते हैं, संबंधित का मतलब है जो एक जैसे, कि जब बहुत सारे उद्योग चाहे वो एक जैसे हो चाहे वो अलग अलग प्रकार के हो, एक ही स्थान पर स्थापित हो जाते हैं तो उसे बोलते हैं हम औद्योगिक समूहन। क्लियर। जैसे दिल्ली एनसीआर हो गया, जैसे छोटा नागपुर पठार हो गया, जैसे हुगली कोलकाता हो गया, जैसे चेन्नई हो गया, जैसे मुंबई पुणे हो गया, अहमदाबाद वडोदरा हो गया, तो ये औद्योगिक केंद्र है। यहाँ पर हजारों की संख्या में इंडस्ट्री सेटअप हो गई, तो ये क्या हो गए, औद्योगिक संकुल हो गए, औद्योगिक समूहन हो गए। और यहाँ पर उद्योग जब एक साथ लग जाते हैं ना, बहुत सारे बेनिफिट्स आपस में शेयर करते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट कम हो जाती है, लेबर ईजिली मिल जाती है, जैसे बैंकिंग सर्विसेज इजली मिल जाती है, ओके, बहुत सारी चीज़ें वो उनको सस्ते मिल जाती है, प्रॉफिट ज़्यादा होता है, तो ऐसे औद्योगिक समूहन होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा फिफ्थ क्वेश्चन को देखिएगा। फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, रूहर औद्योगिक प्रदेश किस देश में? रूहर जो औद्योगिक प्रदेश है वो जर्मनी में है। भारत में जो छोटा नागपुर का पठार है उसे इंडियाज रूहर रीजन कहा जाता है, ओके, रूहर ऑफ इंडिया कहा जाता है। यानी कि जैसे अपने छोटा नागपुर पठार का जो इलाका है उसमें बड़े बड़े उद्योग है, लोहा इस्पात उद्योग हो गया, ऐसी रूहर प्रदेश में भी जो हैवी इंडस्ट्रीज है जैसे आयरन स्टील इंडस्ट्री वहीं पर है, तो उसको कंपेयर किया जाता है हमारे छोटा नागपुर पठार के साथ। क्लियर। तो रूहर औद्योगिक प्रदेश है वो जर्मनी का औद्योगिक प्रदेश है, इंडस्ट्रियल रीजन है ये। उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, विनिर्माण की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो वो सबसे छोटी इकाई है कुटीर उद्योग। कुटीर उद्योग सबसे छोटी इकाई होती है जिसमें कम मेहनत, कम श्रम की आवश्यकता होती है, कम पैसे की आवश्यकता होती है और कम ही कच्चे माल की जरूरत होती है। आमतौर पे श्रम की आवश्यकता जो है वो परिवार के सदस्य ही पूरा कर लेते हैं। क्लियर। कॉटेज इंडस्ट्री इसको इंग्लिश में कहेंगे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा सेवंथ क्वेश्चन को देखिए। सेवंथ हमारा क्वेश्चन है, औद्योगिक उत्पादन बढ़ाने के उद्देश्य से सरकार ने किस संस्था की स्थापना की है? तो औद्योगिक इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय विनिर्माण प्रतिस्पर्धा परिषद की स्थापना की, जिसको इंग्लिश में कहेंगे national manufacturing competitiveness council. Okay, eighth हमारा क्वेश्चन है, बी एच ई एल का पूरा नाम बताइए। तो इसका फुल फॉर्म रहेगा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। ये पब्लिक सेक्टर की इंडस्ट्री है, Bharat heavy electricals limited. Ninth question को देखिए, नाइन्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, S A I L SAIL का पूरा नाम क्या है? एस ए I L की फुल फॉर्म रहेगी steel authority of India limited. जो हमारी जितनी भी आयरन स्टील की इंडस्ट्री जो पब्लिक सेक्टर में, जो गवर्नमेंट के अंडर में आती है, वो अपने प्रोडक्ट को S A I L steel authority of India limited के नाम से बेचती है। टेंथ हमारा क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में, ऐसा उद्योग कौन सा है जो भारी होने के साथ साथ आधारभूत भी है? तो है लोहा इस्पात उद्योग, जो हैवी इंडस्ट्री भी है और और आधारभूत उद्योग भी है। आधारभूत उद्योग कौन से होते हैं? वो उद्योग जिनका तैयार माल दूसरी इंडस्ट्री प्रयोग में लाती है, यानी कि उपभोक्ता के लिए वो अपना माल तैयार नहीं करते बल्कि दूसरे उद्योगों का आधार तैयार करते हैं। जैसे आयरन स्टील इंडस्ट्री है, वो आयरन बनाएगी, स्टील बनाएगी, तो क्या हम सीधा घर पे थोड़ी लेके आएंगे कि घर पे ला करके उससे कुछ बना लेंगे? नहीं, वो दूसरी इंडस्ट्री लेके जाएगी, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री लेके जाएगी, जो दरवाजे खिड़कियां बनाते हैं वो लेकर के जाएगी, जो नट बोल्ट बोल्ट बनाते हैं वो लेकर के जाएंगे। हम तो वो प्रोडक्ट जब तैयार हो जाएगा तब आएगा ना। तो ऐसे उद्योग जो डायरेक्ट उपभोक्ता के लिए माल तैयार नहीं करते बल्कि दूसरे उद्योगों के लिए माल तैयार करते हैं, ऐसे उद्योगों को बोलते हैं आधारभूत उद्योग। तो जो लोहा इस्पात उद्योग है ये भारी उद्योग भी है क्योंकि इसका कच्चा माल भी भारी होता है और तैयार माल भी भारी होता है, और ये आधारभूत उद्योग भी है। तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important one marker question. Now let's move to the next segment, और इस सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important short answer type question यानी कि two and three marker question. तो इसमें देखिए फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, विनिर्माण उद्योगों का वर्गीकरण किन आधारों पर किया जा सकता है। तो देखिए कई आधारों पर हो सकता है, जैसे कच्चे माल के आधार पर हो सकता है, भार के आधार पर हो सकता है, उपयोगिता के आधार पर हो सकता है, स्वामित्व के आधार पर हो सकता है, ठीक, आकार के आधार पर हो सकता है, पूंजी के आधार पर हो सकता है। तो वो आपको बताना विद एग्जाम्पल। सेकंड हमारा क्वेश्चन रहेगा, आधारभूत उद्योग और उपभोक्ता उद्योग में अंतर स्पष्ट कीजिए। आधारभूत उद्योग और उपभोक्ता उद्योग है, दोनों अलग अलग होते हैं, कैसे क्या होता है ये आपको बताना विद एग्जाम्पल। या फिर ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, आधारभूत उद्योग किसे कहते हैं, यानी कि की इंडस्ट्री या मदर ऑफ अदर इंडस्ट्रीज भी कहा जाता है, किसे कहते हैं एग्जाम्पल के साथ बताना और क्यों कहते हैं ये भी बताना है। थर्ड क्वेश्चन जो यहाँ से बन सकता है आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, कच्चे माल के आधार पर उद्योगों का वर्णन कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है, कई बार आपके एग्जाम में आ चुका है। तो कच्चे माल के आधार पर उद्योगों का वर्णन करना, आपको वर्गीकरण करना, क्लासीफाई करना इनको। फोर्थ आपका क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, एक दो बार रिपीट हुआ है, स्वामित्व के आधार पर, ओनरशिप के बेस पर उद्योगों का वर्गीकरण कीजिए। फिफ्थ है, कृषि व उद्योग एक दूसरे पर निर्भर या पूरक होते हैं, कैसे होते हैं ये आपको बताना। तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important short answer type question जिनके ऊपर आपको मेनली फोकस करना है। उसके बाद हम नेक्स्ट सेगमेंट की बात करेंगे और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important long answer type question यानी कि फाइव मार्कर क्वेश्चन। तो इसमें देखिए कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसमें फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन रहेगा, उद्योगों की अवस्थिति किन कारकों पर निर्भर करती है आपको बताना है, यानी कि कौन से फैक्टर है जिनके ऊपर इंडस्ट्री की लोकेशन निर्भर करती है, या फिर लैंग्वेज चेंज हो सकती है कि उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले भौतिक या मानवीय कारक कौन से हैं। क्लियर, ऐसे होता ना, इंडस्ट्री हर जगह तो नहीं लगती, जैसे डिपेंड करता है रॉ मटेरियल, कच्चा माल, पानी यानी जल, ऊर्जा के साधन, सस्ते श्रमिक, जलवायु, परिवहन के साधन, बाजार, सुरक्षा, शांति, सरकार की नीति, यानी ये बहुत सारे फैक्टर हैं। क्लियर, तो वो सारे आपको एक्सप्लेन करना है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है जो इसी से रिलेटेड है कि जर्मनी के रूहर औद्योगिक प्रदेश का वर्णन कीजिए, या फिर रूहर घाटी में जो औद्योगिकरण हुआ है उसके लिए अनुकूल भौगोलिक दशाओं का वर्णन कीजिए कि वहाँ पर ये उद्योग क्यों लगा है।
कारण बताना है। तो वहाँ वही सेम चीज़ें आएगी कि कच्चा माल होगा, वहाँ पे जल उपलब्ध है, परिवहन की सुविधा उपलब्ध है, जलवायु बेहतर है, ओके, लोकेशन वैसे बेहतर है, जैसे पोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल, लाइक दैट, आपको वो सारे कुछ बताना है। थर्ड जो हमारा क्वेश्चन इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट रहेगा कि आधुनिक बड़े पैमाने के उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग किसे कहते हैं, ये बताना, कौन से होते हैं, ये हाईटेक इंडस्ट्री कौन सी होती है और इनकी अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं। क्लियर। या फोर्थ जो आपके एनसीईआरटी की बुक में सबसे पहले दिया गया कि आधुनिक बड़े पैमाने के उद्योगों की मुख्य विशेषताएं बताइए। ओके, तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important five marker question. उम्मीद करता हूँ कि मोटे तौर पे आपका ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा कि यहाँ पे हमें किन टॉपिक्स के ऊपर फोकस करना है, कौन से क्वेश्चंस है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आप उनको अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। इसके अलावा भी आपके माइंड में अगर कुछ और डाउट्स हैं, कुछ सजेशन है, कुछ क्यूरीज है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। इसके साथ साथ मैंने काफ़ी सारे और वीडियोस भी आपके लिए पब्लिश किए जो जनरल वीडियोस हैं, यानी कि एग्जाम से रिलेटेड है, मोटिवेशन से रिलेटेड है, ओके, स्ट्रेटजी से रिलेटेड है। तो उन वीडियोस को अगर नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में geography Guru special strategy videos वहाँ पर दिए गए, तो वहाँ पर आप इन चीज़ों को सर्च कर सकते हो। और क्लास ट्वेल्थ Geography जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको क्लास ट्वेल्थ जियो से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगे, including the sample question paper and the practical exam question paper. आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.